नमस्कार, मैं प्रदीप चंद पांडे, आप मुझे सुन पा रहे हैं Bhartiya Basti के यूट्यूब चैनल पर। कोरोना को लेकर हर जगह चर्चा है, शंकाएं हैं, आशंकाएं हैं, लोग डरे हुए हैं और इस बात को लेकर भी बेचैन हैं कि आखिर वो कैसे बच सकते हैं। उत्तर प्रदेश के बस्ती जनपद में तीन माह के बच्चे के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के मामले में चिकित्सकों का कहना है कि सोशल डिस्टेंसिंग में चूक के कारण बच्चा संक्रमित हुआ है। जनपद में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सभी परिवारों को सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन करना होगा, तभी कोरोना के प्रसार को रोका जा सकेगा। तुरकहिया निवासी एक व्यक्ति की 30 मार्च को हुई मौत के बाद यह बात सामने आई थी कि मृतक कोरोना पॉजिटिव था। इसके बाद उसी परिवार व उनके करीबियों की हुई जांच में 14 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। उनमें यह तीन माह का बच्चा भी शामिल है, जिसका बीआरडी मेडिकल कॉलेज गोरखपुर में इलाज चल रहा है। इस संबंध में बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आफ, आफ्ताब रजा व डॉक्टर नवल वर्मा का कहना है कि बच्चा पॉजिटिव होने के बाद भी माता पिता के निगेटिव मिलने का मतलब है कि बच्चे तक संक्रमण बाहर से पहुंचा है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा लगातार आपस में दूरी बनाए रखने की सलाह दी जा रही है। बच्चों और बुजुर्गों पर विशेष ध्यान दिए जाने की जरूरत है। अगर मां संक्रमित है या संक्रमण की संभावना है तो भी इन सावधानी के साथ स्तनपान कराना जरूरी है। डॉक्टरों का कहना है कि खांसते व छींकते समय मुंह को रुमाल आदि से ढकें। स्तनपान से पूर्व और बाद में मां हाथों को 40 सेकंड तक साबुन से धोए। बच्चे से संपर्क के समय मास्क जरूर पहने। किसी चीज़ को छूने से पहले उसे साबुन या सैनिटाइजर से साफ कर लें। अगर बच्चा संक्रमित है या संक्रमण की संभावना है तो भी सावधानी के साथ उसे स्तनपान जरूर कराएं। दूध निकाल कर पिलाने की मजबूरी है तो कटोरी, चम्मच व हाथों की स्वच्छता पर विशेष ध्यान दें, ऐसा डॉक्टरों का कहना है। अब देखना ये है कि अगर बच्चों तक ये संक्रमण पहुंच रहा है तो उस पर चिकित्सा तंत्र कैसे नियंत्रण कर पाएगा।